हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया जो modal paper है, ठीक है, इसका यहाँ पे हल देखेंगे। और 4 मार्च को आप सभी का English का पेपर है, जिसमें मैक्सिमम सवाल बोर्ड के द्वारा जो modal paper जारी किया जाता है उससे आता है। यहाँ पे आप सभी को क्लास 10 का जो English का modal paper वायरल किया गया है, यहाँ पे इसका हल देखेंगे, ठीक है। फ्रेंड्स, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बोर्ड के एग्जाम में यहाँ से मैक्सिमम सवाल आने वाला है, तो आप एक सेकंड के लिए भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। अब देखिए, यहाँ पे टाइम लिखा रहता है। टाइम जो होता है आपको मिलता है तीन आवर फिफ्टीन मिनट का, यानी तीन घंटा पंद्रह मिनट का आपको समय मिलता है। यहाँ पे जो मैक्सिमम मार्क रहेगा इस पेपर का सत्तर नंबर का रहता है। यहाँ पे इसके कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन दिए रहते हैं जो आपको पहले से जानना जरूरी होता है। पहला इंस्ट्रक्शन क्या है कि यहाँ पे जो पंद्रह मिनट स्टार्टिंग का मिलता है वो आपको इस क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए समय मिलता है, ठीक है, यानी पंद्रह मिनट तक इस प्रश्न पत्र को आप पढ़ेंगे। यहाँ पे दूसरा इंस्ट्रक्शन है कि इसमें सभी जितने भी क्वेश्चन है आपको हल करना जरूरी है, यानी कि ऑल क्वेश्चन आर कंपलसरी, यानी सभी क्वेश्चन आपको हल करना है। तीसरा है, इसमें कह रहा है कि जो क्वेश्चन पेपर है दो भागों में बटा है, पार्ट ए और पार्ट बी में ये बटा रहता है। पार्ट ए जो होता है बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है, ठीक है, जो एक नंबर का होता है, एक मार्क का होता है, मतलब एक नंबर का होता है। आपका पांचवा है कि read the question wise instruction and mark your answer on the given O M R sheet, do not erase, cut or use whitener on the O M R sheet. यानी इसका कहने का मतलब यह है कि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ के उसका आंसर आप ओ एम आर सीट पर देना है। ओ एम आर सीट पर आपको किसी प्रकार का इरेजर हुआ या कट उस पर नहीं लगाना है, ना वाइटनर, इन सब का प्रयोग आपको ओ एम आर सीट जो होता है उस पर नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ से आपका अगला है कि पार्ट बी में जो होता है डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन होता है, यानी कि आपको लॉन्ग क्वेश्चन और दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन जो रहते हैं आपको पार्ट बी में मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद आपका है कि marks are indicate against each question, यानी प्रत्येक क्वेश्चन के सामने कितने नंबर का कौन सा प्रश्न है आपको उसके सामने इंडिकेट किया रहेगा, यानी दिखाया रहेगा ना कि कौन सा प्रश्न कितने नंबर का है। ये इसके कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन होते हैं, सेम टू सेम यही इंस्ट्रक्शन आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा, इसलिए आप इसका अर्थ पहले से जानते रहिए। अब यहाँ से आपका स्टार्ट होता है पार्ट ए, जहाँ से आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे। आप ध्यान से पेपर को एक बार देख लीजिए, यदि पेपर को देख लेंगे तो एकदम सेम टू सेम यही पेपर आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे दिया है कि जो क्वेश्चन एक से लेकर तीन तक है कि read the following passage carefully and choose the correct option to answer the question that follow. मतलब यहाँ पे जो पैसेज दिया है इसको ध्यान से आपको पढ़ना है, पढ़ने के बाद उसका आपको क्या करना है, आंसर देना है, ठीक है। इससे संबंधित आपको तीन क्वेश्चन पैसेज से संबंधित बोर्ड के एग्जाम में पूछता है। ये आपके क्या होते हैं, बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे पहले पैसेज को ध्यान से पढ़िए। देखिए क्या है कि this is a great lesson for all of us to learn, मतलब यह जो लेसन होता है हमें सीखने और सिखाने में बहुत मदद करता है, ठीक है। That in all matter the two extreme are like, यानी दोनों जो मैटर होते हैं एक दूसरे के क्या होते हैं, एकदम एक तरह होते हैं, ठीक है। The extreme positive and the extreme negative are always similar ना, जो पॉजिटिव होता है जो निगेटिव होते हैं वो सभी एक दूसरे के सिमिलर मतलब समान होते हैं। इस चीज़ को समझिएगा, पॉजिटिव हो या निगेटिव हो, दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, एक समान होते हैं। When the vibration of light are too slow, यदि हम जो वाइब्रेशन करते हैं अर्थात जो बोलते हैं वो लाइट मतलब हल्का बोले या बहुत धीमे से बोले, we do not see them, यानी कि हमारे लिए दोनों सही नहीं है। Them nor do we see them when they are too rapid, यदि हम बहुत तीव्र गति से भी बोलते हैं तो ये दोनों चाहे पॉजिटिव वर्ड हो चाहे निगेटिव हो, ये दोनों बहुत स्लो बोलते हैं या बहुत धीमा से बोलते हैं, ये दोनों हमारे लिए उपयोगी नहीं है। So with sound when very low in pitch we do not hear it, when very high we do not hear it either. मतलब कहने का यहाँ पे कि बहुत हम लो बोलते हैं, मैं यानी कि हमारा जो बोलने की जो साउंड है, आवाज़ है, बहुत लो है या बहुत वेरी हाई है। देखिए यहाँ वेरी वेरी हाई है, ये दोनों हमारे सुनने योग्य नहीं होता है, यानी कि बहुत धीमा से बोलते हैं या बहुत तीव्र गति से बोलते हैं, बहुत तेज़ आवाज़ में बोलते हैं, ये दोनों जो होता है हमारे सुनने योग्य नहीं होता है। Of like nature is the difference between resistance and non resistance, यानी कि ये नेचुरल में देखा जाए, ठीक है, तो रेजिस्टेंस और नॉन रेजिस्टेंस के बीच में ये डिफरेंट पैदा करते हैं बस, ठीक है। One man does not resist, मतलब एक आदमी इसको रेजिस्ट नहीं कर सकता है, बिकॉज ही वीक, यानी कि वह क्या होता है, वीक हो सकता है, लेजी और कैन नॉट, यानी कि वह कमज़ोर लेजी नहीं हो सकता है, ठीक है। द अदर मैन नोज, यानी दूसरा आदमी जानता है डैट कि he can strike an irresistive resistible blow if the like, ठीक है। देखिए यहाँ पे इसके सिंपल सिंपल आप शब्दों को देख के आप इसका अर्थ हल्का हल्का जानते भी रहेंगे तो आप इसका आंसर आसानी से देख सकते हैं। यानी कि देखिए यहाँ पे आपसे क्वेश्चन जो पूछा, पैराग्राफ यहाँ से लेके यहाँ तक आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद देखिए यहाँ पे इस, इसी में से क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप पूछता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन पूछा आपसे, we are unable to hear a sound if, मतलब कि जो होता है कि हमारे लिए एक साउंड जो होता है सुनने योग्य नहीं होता। अनेबल मतलब होता है सुनने योग्य नहीं होता है। कैसा साउंड हमें सुनने योग्य नहीं होता है?
इट इज़ लो, यदि हम लो बोलते हैं, बहुत धीमा से बोलते हैं, तो ये भी हमें सुनने योग्य नहीं होता, ये ऑप्शन भी सही है। इट इज़ हाई, यदि हम बहुत तीव्र गति से, बहुत तेज आवाज़ से बोलते हैं, ये भी सुनने योग्य नहीं होता है। इट इज़ नॉइजी, या बहुत आवाज़ करके बोलते हैं तभी वो सुनने योग्य नहीं होता। देखिए ऑप्शन तो सब सही है, लेकिन यहाँ डी वाला ऑप्शन दिया है कि ए और बी दोनों सही है, यानी कि आप अब धीमा बोलेंगे या हाई बोलेंगे, इसलिए कि इन्हीं दोनों शब्दों का प्रयोग इस पैसेज में किया है सबसे ज़्यादा। तो आप पैसेज को स्लो देख सकते हैं या हाई देख सकते हैं, यही दोनों पैसेज में ज़्यादा प्रयोग किया है ना, तो इन्हीं दोनों शब्दों से आप इसका आंसर निकाल सकते हैं ना। तो आप देखिए जब भी पैसेज का आंसर आपको देना रहे तो आप पैसेज में जो आंसर यहाँ पे पूछता है वो देखा कीजिए कि इस पैसेज में कहाँ पे दिया है। बस सिर्फ पैसेज का आप देख के शब्दों को मिलान करके भी आप आंसर निकाल सकते हैं आसानी से, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा कि जो हमारे सुनने योग्य जो साउंड होता नहीं है, तो जो यदि हम धीमा बोलते हैं या बहुत तीव्र ऊंची आवाज़ में बोलते हैं तो वो दोनों हमें सुनने योग्य नहीं होता, जो यहाँ पे इसमें पैसेज में कहा था। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। इसका देखिए एक नंबर का यह सवाल पूछा है आपसे। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए आपका दूसरा नंबर का सवाल क्या है, the two extreme are like mean, माने कि दो जो एक्सट्रीम एक तरह के होते हैं क्या होते हैं। तभी आपको बताया था कि पॉजिटिव और निगेटिव जो वर्ड होते हैं एक समान होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, चलिए पैसेज को एक बार और देख लीजिए जिससे आपको इसका अर्थ और अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए यहाँ पे क्या है कि टू एक्सट्रीम एलाइक, यहाँ से लेके इस वाक्य यहीं पे पूछा है, इसके आगे वाला जो पढ़ लीजिए। यहाँ पे देखिए positive negative are always similar, ये क्या मिल रहा है, सिमिलर है ना। यहाँ पे अब सिमिलर मतलब होता है सेम, एक समान। अब आप जो ऑप्शन चार दिया उसमें सिमिलर या सेम शब्द खोजिएगा, देखिए कहाँ पे दिया है, इस शब्द को ही पकड़ के आप उसका आंसर दे सकते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए ये आपके सामने क्वेश्चन है। अब देखिए सेम कहीं पे लिखा है extreme positive is better than extreme negative, यानी एक दूसरे से तुलना किया तो ये तो हो नहीं सकता है। Excess of anything is not good, ये अच्छा नहीं करा, ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। We get almost the same result in both situation, यानी दोनों सिचुएशन में क्या होता है, सेम होता है, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। इस प्रकार से आप देखिए सेम शब्द पकड़े हैं ना, इसको पकड़ के आप ऑप्शन में आंसर निकाल सकते हैं। अगला देखिए, which word in the passage is opposite of slow. Slow मतलब होता है धीमा, स्लो मतलब क्या होता है, धीमा। धीमा का उल्टा क्या होगा, तेज होगा, और तेज को इंग्लिश में क्या कहते हैं, रैपिड कहेंगे। क्या कहेंगे, रैपिड, ठीक है, रैपिड बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। इस तरह आपको पैसेज से ही आंसर आपको मिल जाता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे देखिए Choose the correct option to answer the following, ये एक नंबर का सवाल रहता है। अब देखिए यह है कि आई, यहाँ पे आपका खाली स्थान दिया, दियर विथ माय पेरेंट ना, यहाँ पे देखिए आप क्या भर सकते हैं, ठीक है, will go, went, had gone, all A B and C are correct. देखिए यहाँ पे आप आई के साथ विल गो भी भर सकते हैं, यानी I will go there with my parents भर सकते हैं, आई वेंट को भी भर सकते हैं, या I had gone there with my parent, यानी इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए पांचवा नंबर का क्या है आपका सवाल कि if you want to know about new things you are ना, तो उसे देखिए इफ यदि if you want to know about new things you are, इसे एक शब्द में क्या कहेंगे ना, इसे if you want to know about new things यानी कि यदि तुम जानना चाहते हो अबाउट न्यू थिंग्स यानी नए वस्तु, इसका अर्थ होगा कि यदि तुम नए वस्तुओं के बारे में जानना चाहते हो तो उसे क्या कहेंगे, यानी नए वस्तुओं के बारे में जानने को हिंदी में क्या कहते हैं, जिज्ञासा, और जिज्ञासा को इंग्लिश में क्या कहते हैं, क्यूरियस कहते हैं। क्या कहते हैं, नए चीज़ों के बारे में जानने को कहते हैं इंग्लिश में क्यूरियस। क्या कहते हैं, क्यूरियस। तो देखिए ऑप्शन में क्यूरियस कहाँ पर लिखा है, इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। या नए चीज़ के बारे में जानना क्या होता है, जिज्ञासा होता है हिंदी में, और हिंदी में जिज्ञासा होता है, इसका इंग्लिश क्यूरियस होता है, ठीक है। अब अगले नंबर के सवाल को देखिए, अब यहाँ पे रीअरेंज करना रहता है ना कि rearrange the following word cluster to make a meaningful sentence, यानी एक नंबर का रहेगा, यानी कि यहाँ पे शब्दों को अलग अलग करके दे दिया है और इसका एक सही वाक्य बनाना है, ठीक है। अब देखिए इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके क्या लगता है, सब्जेक्ट लगता है। तो देखिए यहाँ पे my toys loves to share his brother, यानी ये हो नहीं सकता है, ब्रदर ब्रदर खाली अकेले तो आएगा नहीं, ये भी ऑप्शन है, ये भी ऑप्शन गलत होगा। टू शेयर तो आता नहीं है सब्जेक्ट के रूप में, सब्जेक्ट के रूप में क्या आएगा, माई ब्रदर आएगा। क्या आएगा, माई ब्रदर स्टार्टिंग में आएगा। देखिए माई ब्रदर, तो यहाँ पर माई ब्रदर मिल रहा है, my brother loves to share his toys, यानी मेरा भाई जो है अपने खिलौने को शेयर करने में प्यार करता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे इसका अर्थ जानने की जरूरत नहीं, बस आपको क्या करना रहता है कि सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना है, फिर इसके बाद आपको क्या करना रहता है, वर्ब लगाना रहता है, वर्ब के बाद आपको क्या लगाना रहता है कि ऑब्जेक्ट लगाएंगे, ऑब्जेक्ट लगाएंगे, फिर कोई अदर शब्द बचता है लास्ट में। तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या था, माई ब्रदर था, तो आप सिर्फ माई ब्रदर को ही पकड़ के इसका आंसर लगा सकते थे, ठीक है। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। आपका देखिए सातवां नंबर का क्या है कि which of the following words is misspelled, यानी यहाँ पे मिस स्पेल बताना है कि यानी कि किसका स्पेलिंग यहाँ पे गलत दिया गया है। देखिए पहला दिया है कि अबंडेंस दिया है, अटेंडेंस दिया है। देखिए अटेंडेंस की स्पेलिंग सही है, एक्सेप्टेंस की स्पेलिंग सही है, एक्वाटेंस के स्पेलिंग सही है, यानी तीनों का सही है। इसका स्पेलिंग यहाँ पे क्या है, गलत है। तो देखिए इसका सही क्या हो जाएगा, सिर्फ इस ई की जगह पे क्या होना चाहिए था, ए होना चाहिए था। ई की जगह पे क्या होगा, ए होना चाहिए था।
यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला, इसलिए कि मिस स्पेल यानी किसका स्पेलिंग इसमें गलत है वही आपको बताना था, ठीक है। तो देखिए अटेंडेंस हुआ, एक्सेप्टेंस हुआ, एक्वेटेंस हुआ, ये सभी सही है, लेकिन यहाँ पे ये वाला क्या है आपका गलत है, ठीक है। इस तरह आपके बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। आठवां नंबर का देखिए, he jump the well to save the drowning girl, यानी कि वह कुआँ में कूदता था। देखिए जंप के बाद यानी कि नदी में कूदना या कुएं में कूदने के लिए जंप आता है तो हमेशा वहाँ पे क्या लगाया कीजिए, इनटू लगाया कीजिए। कौन सा प्रीपोजिशन लगता है, जंप के बाद लगता है आपका इनटू, तो इसमें सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आगे फिर आपसे क्या पूछता है बोर्ड के एग्जाम में कि read the passage given below, choose the correct option to answer the question that follow. यानी कि यहाँ पे आप क्या करना रहता है कि फिर पैसेज दिया, इससे फिर आपसे नौ और दस यानी दो क्वेश्चन फिर यहाँ पे क्या पूछ लेता है आपसे, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक आप क्या कीजिएगा, इसको पढ़िएगा। पढ़ने के बाद इसका क्या करना है, यहाँ पे आंसर देना है, ठीक है। देखिए आपको I finished my poem and it was beautiful, it was about a mother duck and a father swan with three baby duckling, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा। सीधे क्वेश्चन को आपको बताते हैं। कह रहा है कि in Anne's poem the duckling and father swan symbolised, यानी इसमें कहने का मतलब है कि जो अन्नेज का पोयम जो है उसमें डकलिंग हुआ और फादर किसको सिम्बोलाइज करता है, यानी सिम्बोलाइज जो है अन्य के पोयम में डकलिंग हुआ और फादर स्वैन को सिम्बोलाइज किसने किया है, या चिल्ड्रेन एंड पेरेंट को किया है, अन्य एंड मिस्टर किसिंग को किया है, या अन्य नेबर्स को किया है, या क्लास एंड स्कूल को किया है। तो किसको किया है, तो इसको आप पढ़े होंगे, वाक्य को ध्यान से पढ़ेंगे तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, आपका ये अन्य एंड मिस्टर किसिंग को हो जाएगा। देखिए इसको पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा, अन्य आपको मिल जाएगा इस बार पूरे वाक्य में, और किसिंग भी मिल जाएगा। तो देखिए मिस्टर किसिंग मिल गया, ये आपको यहीं से लगा सकते हैं कि अन्य और मिस्टर किसिंग, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला। इस वाक्य को ध्यान से पढ़ेंगे तो आप ऑप्शन इसमें से निकाल लेंगे, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का देखिए दसवां नंबर का क्या है आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि mister Kissing had assigned Anne extra extra homework yearly because, यानी एक्स्ट्रा होमवर्क ईयरली because देता है। तो अब देखिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे वाक्य को ध्यान से पढ़ेंगे। देखिए इस वाक्य को जब आप पढ़ेंगे, देखिए यहाँ पे देखिए इस मिस्टर किसिंग है to the joke the right way class as well as since, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्लास दिया है ना, क्लास एक शब्द पकड़िएगा और इस वाक्य में खोजिएगा, जो ऑप्शन मिला उसमें क्लास खोजिए, कहाँ पे दिया है, यहाँ पे खोजेंगे नहीं मिलेगा, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। देखिए क्लास इसमें मिल रहा है तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आप सिर्फ शब्दों को पकड़ के भी आप ऑप्शन आसानी से निकाल सकते हैं। यदि आप उसका हिंदी नहीं जान रहे हैं तो आप आसानी से सिर्फ शब्दों को पकड़िए और उसका आंसर आसानी से निकालिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
देखिए आपका अगला क्वेश्चन का रहेगा choose the correct option to answer the following question, यानी कि यहाँ नीचे जो ऑप्शन पूछा है इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा यही पूछा गया। ये आपके बुक का है, जो बुक का क्वेश्चन है, जब तक आप बुक नहीं पढ़े रहेंगे उसके बारे में नहीं जानेंगे तो ऑप्शन नहीं दे सकते हैं, तो इसलिए बुक पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है। देखिए ग्यारह नंबर का रहा है कि मंड Mandela passed year in jail, यानी कि मंडेला ने जेल में कितने वर्ष तक बिताया था, ठीक है। ये देखिए कितने वर्ष तक, यदि आप किताब पढ़े होंगे तो इसका आंसर आप क्या कर सकते हैं, तुरंत दे सकते हैं ना। देखिए उन्होंने कितने तक बिताया था, ट्वेंटी सेवन, कितने तक, ट्वेंटी सेवन। इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला। ट्वेंटी सेवन का मतलब होता है सत्ताईस, यानी कि मंडेला जो थे सत्ताईस वर्षों तक जेल में बिताया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आप किताब को थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, यदि किताब पढ़े रहेंगे तो आप आसानी से इन प्रश्नों का आंसर दे सकते हैं। बारह नंबर देखिए, Mahseer is a found in Coorg. अब देखिए ये भी आपका किताब से है कि महासीर जो कुर्ग में पाया, यानी कि महासीर ने कुर्ग में क्या पाया था, आपको ये बताना है, ठीक है। तो देखिए महासीर कुर्ग में एक लार्ज फ्रेशर फ्रेश वाटर फिश पाया था। क्या पाया था कि एक लार्ज फ्रेशर वाटर फिश। इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी महासीर कुर्ग में क्या पाए थे, तो एक लार्ज फ्रेशर वाटर फिश पाया था, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए तेरह नंबर का है कि the bus conductor was a man, माने कि बस कंडक्टर एक आदमी था, यानी कैसा था, रूड था, जोली था, सेल्फिश था या स्ट्रेंज था, यानी कैसा उसका बिहेवियर कैसा था आपको बताना है। यदि आप इस किताब को पढ़े होंगे तो इसका आंसर आप आसानी से बता सकते हैं। तो बस कंडक्टर वाज कैसा था, जोली मैन था, कैसा था, जॉली मैन। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए, देखिए आपके बुक से ये भी आपका क्या है, आपके बुक से ही पैसेज दिया है, ठीक है। Read the given extract extract and choose the correct option to answer the following question, यानी कि यहाँ पे जो आपका ये दिया है इसको पढ़ना है, पढ़ने के बाद इस पे आधारित जो क्वेश्चन पूछता है उसको आपको आंसर देना है। देखिए पढ़िए, डू नॉट या डोंट का मतलब होता है do not bite your nails Amanda, do not hunch your soldier shoulders Amanda, stop that slouching and sit up straight Amanda. यानी ये अमांडा वाला जो चैप्टर आप पढ़े होंगे किताब से तो उसी से पूछा है। अब यहाँ पे देखिए आपका चौदह नंबर का क्वेश्चन है और यहाँ पे देखिए इसका क्या होगा, who is speak in the above lines, यानी ऊपर जो लाइंस जो दिए गया है इसके बारे में किसने क्या कहा है, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन है अमांडा, दूसरा her parents, her friends, her neighbours. यदि इस बुक को आप पढ़े होंगे तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं कि जो ऊपर वाक्य कहा जा रहा है किसके द्वारा कहा गया, किसके द्वारा ये बोला गया है। ये बोला गया है हर पेरेंट्स, उसके माता पिता के द्वारा बोला गया था। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसका क्या होगा, हर पेरेंट्स, यानी ये जो वाक्य do not bite your nails Amanda ना, अपने नाखूनों को बड़ा नहीं करना चाहिए। इस तरह जो वाक्य बोला गया है, ठीक है, शोल्डर हंच है, फिर इसके बाद स्ट्रेट रहना चाहिए, ऐसे करके जो वाक्य बोला गया है किसके द्वारा अमांडा को बोला गया तो उसके पेरेंट्स के द्वारा ये वाक्य बोला गया है। यदि आप बुक पढ़े होंगे तो इसका आसानी से आप आंसर दे सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, वही पैसेज से आपका है और ये भी आपका बुक का ही है। The speak is speaking like this because, यानी स्पीकर जो है इसके बारे में क्या कह रहा है ना, जो वाक्य जो लिखा गया है उसके बारे में क्या कह रहा है। अमंडा इज अनरूली गर्ल है, ये कह रहा है तो ये तो है नहीं। अमंडा रिमेन अनटाइटी है, नहीं है। Instruction can make Amanda behave better, ठीक है, इंस्ट्रक्शन जो बताया जा रहा है इसमें अमंडा को कहा जा रहा है कि अपने बिहेवियर को अच्छा बनाना बना सकती है, यानी ये कहा जा रहा है अमंडा के बारे में। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन सही है, लेकिन आप बुक पढ़े रहेंगे तो आप आसानी से आंसर दे सकते हैं। देखिए अगला नंबर का है क्वेश्चन सोलह से बीस तक, choose the correct option to answer the following question, यानी कि अब यहाँ से क्या करना है, ये भी आपका कहाँ से है, बुक से है, ठीक है। जितने भी बुक का है यदि आप बुक पढ़े रहेंगे तब आसानी से आंसर दे सकते हैं। देखिए सोलह नंबर का क्या है आपका कि it was a temptation to keep Tricki on as a permanent guest because, यानी कि आप क्या है ट्रिकी वाले चैप्टर से आपका है, देख लीजिएगा यहाँ पे। अब यहाँ पे ऑप्शन को कैसे आंसर देंगे, जब आप इस बुक को पढ़े रहेंगे तभी देख सकते हैं ना। देखिए इसका it was a temptation to keep Tricki on as permanent guest because, क्योंकि इसका जो आपका सही ऑप्शन होगा ये डी वाला ऑप्शन सही होगा, Mrs Pumphrey sent a lot eatables that the doctor enjoyed, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का क्या है, सत्रह नंबर का, कि अनिल ठाट हरि सिंह, यानी अनिल हरि सिंह के बारे में क्या सोचता है, ठीक है। यहाँ ठाट मतलब होता है सोचना, टाट माने। अब देखिए यहाँ पे कुक एंड राइट के बारे में, cook right and add number के बारे में, राइट के बारे में, कुक एंड एड नंबर्स के बारे में, यानी किसके बारे में वो सोचता है। तो देखिए यहाँ पे होता है कि अनिल जो होता है हरीश हरि सिंह के बारे में जो सोच रहा है वो कुक राइट एट नंबर्स के बारे में सोचता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए अट्ठारह नंबर का, the book gifted to Ebright by his mother, यानी बुक जो गिफ्टेड मिला है, गिफ्ट मतलब प्राप्त हुआ है, बुक जो बुक है जो गिफ्टेड इब्राइट हिज मदर, यानी उसके माता के द्वारा उसे जो बुक गिफ्ट के रूप में मिला है, तो क्या कह रहा है, the travel of monarch butterflies to the history of monarch butterflies, देखिए यहाँ पे आपका क्या है कि द ट्रेवल बटरफ्लाई इस तरह पढ़ लेंगे। तो देखिए यहाँ पे the book gifted to Ebright by his mother, यानी इसका सही क्या होगा, ट्रेवल्स ऑफ मोनार्क बटरफ्लाइज, इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही होगा, आप लोग पढ़े होंगे इसको। अगला देखिए क्वेश्चन 19 नंबर का है कि which of the following combination describes Matilda, यानी मटिल्डा चैप्टर है। अब मटिल्डा के बारे में आपको बताना है। यहाँ पे देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, फैशनेबल थी, एम्बिटियस थी, मिडल क्लास की थी, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए 20 नंबर का क्वेश्चन है कि Bholi was sent to school, यानी भोली स्कूल को सेंड किया था विकास क्या की थी। अब ऑप्शन देखिए, her father felt compelled to do to do so, या her mother wanted her to get educated, everybody else sent his daughters to school, it was necessary for her marriage. देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही होगा कि her father felt compelled to do so. ठीक है, इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये 20 बहुविकल्पी प्रश्न थे। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है पार्ट बी, और पार्ट बी में क्या होता है कि आपसे रीडिंग मतलब पैसेज देता है। देखिए इस प्रकार से पैसेज देगा पूरा, और इस पैसेज को क्या करता है कि पढ़ना रहता है, प-, पढ़ने के बाद इससे संबंधित आपसे बोर्ड के एग्जाम में 7 नंबर का क्वेश्चन पूछता है। अब वो क-, इसको आंसर कैसे किस प्रकार से देंगे आपको बताने वाले हैं। देखिए ये है आपका, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको क्या करना है, पढ़ना है। पढ़ने के बाद इससे संबंधित 4 क्वेश्चन पूछता है, टोटल 2-2 नंबर का क्वेश्चन पूछता है। दो एक देखिए दो दो चार दो छः एक सात, टोटल 7 नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे। अब इस पैसेज को ध्यान से पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद यहाँ से देखिए आंसर देना रहता है तो whom does the Statue of Liberty represent. अब देखिए आप इसका आंसर कैसे देंगे, आप स्टार्टिंग से पढ़ते चले जाएगा और ये शब्द आप उसमें खोजिएगा लिखा कहाँ पे है। ठीक है, पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप इस वाक्य को बस पढ़िएगा और देखिएगा ये लिखा क्या है, स्टैचू ऑफ लिबर्टी ना। अब ये जहाँ पे लिखा होगा वही आंसर हो जाएगा। चलिए देखिए कि when we enter New York harbour the first thing we see is the Statue of Liberty. मिल गया ना आपको। अब क्या कीजिएगा, आंसर जो देना रहेगा यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक आप पहले का आंसर लिख लीजिएगा। तो पहले का आंसर यहाँ से लेके यहाँ तक लिखेंगे, आपको पूरा नंबर मिलेगा, एक नंबर भी नहीं एग्जामिनर काटेगा ना, इसलिए कि इसमें इसका आंसर ही यही होगा। अब देखिए अगला नंबर, देखिए आपको क्या करना है कि बहुत ट्रिक से निकालते हैं, बस ये शब्द जो पूछा रहता है आप ये पैसेज जो दिया रहता है उसमें बस खोजिए कि पैसेज में कहाँ लिखा है, ये लेके पूरा यहाँ तक लिख सकते हैं आप।
अगला देखिए कि what is meant by underline portion, ये अंडरलाइन पोर्शन का अर्थ आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे ये अंडरलाइन है, इसका अर्थ बताना है आपको। इसका आंसर सटीक आ रहा है तो आप सटीक लिखिएगा, अन्यथा यदि नहीं आता है तो आप इसका आंसर कैसे लिखेंगे। देखिए इसका आंसर आपको लिखना है तो पहला नंबर तो यहीं से स्टार्ट कीजिए, यहाँ से लेके लिखना स्टार्ट कीजिएगा और but there was one problem यहाँ से आगे तक लेते हुए यहाँ तक पूरा लिख दीजिए, ये इसका क्या हो जाएगा, अर्थ हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा आपको क्या करना है, देखिए यहाँ से नहीं यहाँ से लिखिए, देखिए यहाँ फुल स्टॉप है ना, यहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिए, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा आपको क्या करना रहेगा, बोर्ड के एग्जाम में इसका दूसरे का आंसर लिख सकते हैं, ठीक है। सिर्फ शब्दों को पकड़ के उसका आंसर लिख सकते हैं, बहुत सिंपल होता है ये क्वेश्चन, ठीक है। How did America collect money to install the statue. अब देखिए यहाँ पे जो ये शब्द लिखा है अमेरिका के बारे में, ये सब, अब इस वाक्य को खोजिएगा ये कहाँ पे दिया है अमेरिका के बारे में, जहाँ ये अमेरिका के बारे में दिया होगा वही इसका आंसर हो जाएगा। देखिए अब इस वाक्य में पढ़ते चले आइएगा, वो अमेरिका कहाँ पे लिखा है, देखिए इसके आगे ही लिखा रहेगा अमेरिका, ठीक है। देखिए यहाँ पे पढ़ते चले आए अमेरिका कहाँ पे, देखिए खोजिए, देखिए यहाँ पे अमेरिका लिखा है ना, तो आपको आंसर कैसे देना है, अमेरिका यहाँ पे लिखा है, देखिए वाक्य यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा इसका आंसर लिख सकते हैं, अमेरिका के बारे में आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो नंबर आप लिखेंगे मिल जाएगा, दो नंबर इस पर मिल जाएगा और दो नंबर इस पर मिल जाएगा, टोटल छः नंबर आपको मिल गया, ठीक है। आंसर नहीं भी जा रहा है तो आप आसानी से छः नंबर पा सकते हैं। अब यहाँ देखिए ये which word in the passage means requested, अब रिक्वेस्टेड का आपको अर्थ लिखना है, ठीक है। यदि आप जानते होंगे तो रिक्वेस्टेड का अर्थ यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। रिक्वेस्ट करना या प्लीज़ भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसका आंसर क्या हो सकता है, प्लीज़, या प्लीज़ लिख सकते हैं, या इसके अलावा इसका आंसर आपको जो पता होगा उस समय, इसलिए कि इसका आंसर आप जानते रहेंगे तभी इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं, तभी इस पर नंबर मिलता है। लेकिन ये छः नंबर आपका कन्फर्म रहता है, दो दो चार ये दो छः नंबर इस पर कन्फर्म मिलता है। इसका आंसर सही से लिख दिया तो पूरा टोटल सात नंबर मिल जाता है, एक नंबर भी नहीं कटता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा कि इसका आंसर आपको कैसे लिखना है, ठीक है। तो देखिए अब क्या होगा अगला क्वेश्चन, अब आपसे अगला पूछता है राइटिंग के बारे में। क्या पूछता है, राइटिंग के बारे में। अब देखिए राइटिंग के बारे में पूछता है तो यहाँ पे देखिए write a letter to your elder brother who lives in Delhi sharing your feeling about how you miss him at home, ठीक है। तो ये आपको लेटर चार नंबर का पूछता है, तो आपको लेटर आता है तो लेटर में लिखिए, या आर मतलब होता है अथवा, ये नहीं आता तो इसको कर सकते हैं। एप्लीकेशन लिखने के लिए दे देता है। एप्लीकेशन देखिए किस पे है कि principal of your college to complain that the water tank in the school are not being clean regularly, यानी इस पे आप लिखेंगे तो टोटल चार नंबर मिलेगा। चलिए आपको अगले प्रश्नों को बता देते हैं कि कौन कौन सा प्रश्न और किस टाइप से बोर्ड के एग्जाम में सभी सवाल आने वाले हैं, ठीक है।
देखिए आपको तीसरा नंबर का सवाल पूछता है कि write a report on the craft exhibit, मतलब कि आपको रिपोर्ट लिखना रहता है ना, आपको इस पर क्या हिंट्स कुछ दे देता है, जैसे when inauguration ceremony exhibit craft items gathering other ना स्टॉल्स ईटीसी ओवरऑल एक्सपीरियंस। अब देखिए इस पर क्या करना है, रिपोर्ट लिखना है और किस पे लिखना है कि क्राफ्ट एक्सहिबिट हिबिटेशन पे ना, तो इस पे आपको क्या करना रहेगा, आपको लिखना रहेगा ये इसका कुछ हिंट्स दिया रहता है, ये हिंट्स मतलब हेडिंग बना के लिख सकते हैं, ये टोटल छः नंबर का रहता है। आर दिया अथवा में कि ये ऊपर वाला नहीं आ रहा है तो आप इस पर भी लिख सकते हैं। ये आपका इंटरनेट के बारे में आपको क्या करना रहेगा, लिखना रहेगा अस्सी से सौ शब्दों के बीच में। अब देखिए आपसे ग्रामर से संबंधित कौन सा क्वेश्चन पूछता है, तो ग्रामर से संबंधित देख लीजिए। अब दो दो चार दो छः चार, इस तरह ग्रामर से संबंधित पूछता है आपसे पेपर में। देखिए क्या है कि rewrite the following sentences by changing into indirect speech. Indirect speech आपको इसको बनाना रहेगा, जैसे the boy said to the teacher please give me one day's leave, यानी कि आपको इसको क्या करना है, इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं, दो नंबर मिल जाता है। इसके अलावा आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना रहता है, इस पर भी दो नंबर आपका रहता है। फिर इसके बाद पंक्चुएशन पे दो नंबर रहता है, इस पंक्चुएशन पे करना रहता है। अगला है कि translate to following into English, यदि इंग्लिश में इसका ट्रांसलेशन करते हैं तो आपको इस पर चार नंबर मिलता है। ठीक है, इस प्रश्नों को जितने भी प्रश्न आपको बता रहे हैं सभी प्रश्न आप तैयार जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए अब लिटरेचर रहता है आपका कि answer the following question about तीस से चालीस वर्ड्स में, और छः पर देखिए यहाँ पे दो क्वेश्चन करना रहेगा और टोटल कितने हैं, छः नंबर का रहेगा। यहाँ पे देखिए पहला देखिए mention variation varieties of bread that are essential part of celebration in Goa, यानी कि ये आपके बुक का सवाल रहता है, आप बुक पढ़ रहे हैं तभी इसका आंसर दे सकते हैं। आर मतलब होता है अथवा, यानी इस सवाल का आंसर दीजिए या इस सवाल का दीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए आपको अगला पूछा है कि how did Valley save money for the bus ticket. ठीक है, ये आपके बुक का है, इसका आंसर देना रहता है आपको। अब देखिए अगला जो आपके पूछता है आपके बुक से ही पूछता है, answer any one of the following about साठ वर्ड। टोटल चार नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, यहाँ देख लीजिए चार नंबर का रहता है। ये दो क्वेश्चन पूछता है, इन दोनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन का आंसर आपको देना रहेगा, इसलिए कि लिखा है वन ऑफ द, यानी कि दो क्वेश्चन में से किसी एक का ही आपको आंसर देना, इन दोनों में से किसी एक का देते हैं, चार नंबर आपको मिल जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे इस टाइप का भी क्वेश्चन पूछता है कि mention of few different between a tiger in the zoo and tiger in the jungle, यानी कि आपको इस पर डिफरेंट लिखना रहेगा, या इसके अलावा ये नहीं आ रहा है तो इस पर आप लिख सकते हैं। टोटल तीन नंबर का मिलता है। अगला देखिए आपको क्या करना रहता है, सेंट्रल आइडिया लिखने के लिए रहता है। सेंट्रल आइडिया यदि आप लिखते हैं तो तीन नंबर मिलता है। तो fire and ice trees tale of custard the dragon, यानी कि तीन देता है और तीन में से सिर्फ एक का ही क्या करना रहता है आपको देखिए तीन दिया ना, एक दो तीन, इन तीनों में से किसी एक का ये सेंट्रल आइडिया आपको लिखना रहता है। अगला देखिए नौवां नंबर का जो क्वेश्चन आपसे पूछता है बोर्ड के एग्जाम में, answer any one of the following question about तीस से चालीस वर्ड, टोटल तीन नंबर का। ये भी आपको क्या करना है कि यहाँ पे दो क्वेश्चन आपसे ए और बी पूछा है, इनमें से किसी एक का ही आपको आंसर दे, देना रहेगा और ये भी आपके बुक का है, ठीक है। What is the doctor do to cure tricky, ठीक है, तो इस मतलब इसके बारे में दोनों में से किसी एक का आंसर आप बोर्ड के एग्जाम में दे दीजिएगा। अगला देखिए answer any one of the following in about साठ वर्ड। देखिए यहाँ पे भी क्या करना है कि दो क्वेश्चन आपसे पूछा है, दोनों में से किसी एक का ही आंसर साठ वर्ड में देना है और टोटल चार नंबर का ये क्वेश्चन रहता है, ठीक है। ये जो यूपी बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर वायरल किया गया है, इसका यहाँ पे आप सभी को बताए हैं, जो वैकल्पिक प्रश्न थे उसका हल भी कराए हैं और कुछ क्वेश्चन थे उसका हल कराए हैं, और जितने भी क्वेश्चन आपको बताए हैं तो इसको ज़रूर आप तैयार करके ही बोर्ड एग्ज़ाम देने जाइएगा। मैक्सिमम क्वेश्चन आपको मॉडल पेपर में से देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।